Golden retriever लैब्राडोर की तरह ही एक पॉपुलर और friendly dog breed golden retriever है। इन dog breed को काफ़ी ज़्यादा एडॉप्ट किया जाता है Labrador retriever की तरह ही, क्योंकि ये फ्रेंडली है, किड्स के साथ आराम से रह सकते हैं और आपके लिए एक बेस्ट कंपेनियन dog breed बन सकते हैं। और स्मार्ट भी काफ़ी ज़्यादा होते हैं, इंटेलिजेंट भी होते हैं, ट्रेन भी आसानी से हो जाते हैं। और यही सब कारण है कि काफ़ी सारे फेक ब्रीडर इसका फ़ायदा उठा लेते हैं और काफ़ी सारे लोगों को फेक ब्रीड यानी मिक्सड ब्रीड दे देते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे इजी मेथड जिससे आप घर पे ही पता लगा सकते हो कि आपका dog breed जो golden retriever है वो प्योर है कि नहीं। कुछ मेथड्स बताऊंगा, काफ़ी इजी होंगे, आप आसानी से चेक कर पाओगे। और ये purity check के एपिसोड्स में मैंने इससे पहले रॉटवाइलर, जर्मन शेफर्ड, लैब्राडोर की वीडियो बना चुका हूँ, तो आपको वो I card में मिल जाएगा अगर आपको उनकी वीडियो देखनी है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। तो सबसे पहले चीज़ें जो आपको जान लेनी चाहिए वो है कि आपको लग रहा होगा कि ये सिर्फ एक ही कलर में आपको देखने को मिल रहा है, तो नहीं, इसमें तीन कलर्स आपको देखने को मिलते हैं। एक है light golden, dark golden and golden. साथ साथ थ्री डिफरेंट टाइप्स के गोल्डन रिट्रीवर्स आते हैं, वो है इंग्लिश, कैनेडियन एंड अमेरिकन। इसमें से जो सबसे ज़्यादा इंडिया में पाया जाता है वो है अमेरिकन। तो सबसे पहला तरीका है जिससे आप पता लगा सकते हैं कि आपका golden retriever प्योर है या नहीं है, वो है उनके कोट से। उनके कोट पे आपको हमेशा याद रखना है कि वो या तो वेवी टाइप होंगे या फिर स्ट्रेट होंगे, यानी जो हेयर्स है वो आपको इन दोनों टाइप में ही देखने को मिलेंगे। साथ साथ याद रखें, जब भी आपका जो golden retriever puppy होगा उसके जो कलर्स होगा, किसी किसी में डार्क गोल्डन आ सकता है और किसी में लाइट भी देखने को मिल सकता है। लेकिन एक चीज़ याद रखनी है, उसके नोज़ के पास, ईयर के पास, लेग के पास या फिर बैक के पास, इन जगहों पे अक्सर डार्क कलर आपको देखने को मिलेगा। इनमें से जो तीन इंपॉर्टेंट जगह है वो है नोज़ के पास, ईयर के पास और बैक के पास। लेकिन कई सारे ब्रीडर्स कुछ इस तरह से मिक्स ब्रीडिंग कर देते हैं, जैसे कि लैब्राडोर और golden retriever का ही मिक्स कर देते हैं, जिससे पहचानना मुश्किल हो सकता है। लेकिन ये मिक्स में ऐसा होगा कि जो हेयर्स होंगे वो आपको कम दिखने को मिलेंगे, यानी जैसे पपीज़ में लंबे होते हुए वैसे देखने नहीं मिलेंगे। तो पपीज़ में आपको उनके लेग के पास, ईयर के पास और टेल के पास के हेयर्स चेक करने हैं। वो एडल्ट जितने बड़े नहीं होंगे लेकिन बड़े होंगे लैब्राडोर के मुकाबले में। अब जो नेक्स्ट वे आता है जिससे आप अपने golden retriever की purity check कर सकते हो वो है उनके ईयर से। याद रहे उनके ईयर्स नीचे की तरफ झूले हुए होते हैं। कोई भी अगर आपको बोल रहा है कि मेरे पास एक golden retriever है, उसके हेयर्स बेयर्स सब बड़े हैं लेकिन ईयर स्टैंड हो रहे हैं, तो मत मानिए, ये फेक है और वहाँ से आपको निकल जाना है। उसके ईयर्स के जो हेयर्स होंगे वो भी बड़े होंगे, तो आपको चेक कर लेना है कि आप जो भी golden retriever ले रहे हैं उनके ईयर्स जो है नीचे की तरफ होने चाहिए, उसके ऊपर के जो हेयर है ईयर के ऊपर के वो बड़े होने चाहिए। और कभी-कभी आपके साथ खेलने के लिए, आपके साथ अगर प्यार चाहिए होता है या फिर कोई स्ट्रेंजर्स एक्टिविटी देखता है तो वो अपने ईयर्स पीछे की साइड ले सकते हैं, लेकिन कभी भी खड़े नहीं होंगे, ये हमेशा याद रखें।
अब नेक्स्ट वे आता है उसकी टेल। उसकी टेल स्ट्रेट ही होती है, लेकिन उसके ऊपर के जो हेयर्स होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा घने होते हैं। लैब्राडोर के मुकाबले में जो आपको कम बाल देखने को मिलेंगे, लेकिन golden retriever में काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलते हैं। तो उनकी टेल को हमेशा चेक कर लीजिए कि हेयर्स तो ज़्यादा है ना, और साथ साथ उनकी जो टेल है वो कभी भी रिंग शेप में नहीं होगी, पूरी तरह से गोल घूमी हुई नहीं होगी। अगर कोई इस तरह से दे रहा है या फिर है तो वो फेक हो सकता है। तो हमेशा याद रहे, जब भी टेल चेक करो तो उसकी टेल स्ट्रेट होनी चाहिए, थोड़ी सी कर्व हो सकती है ऊपर नीचे, लेकिन गोल शेप में कभी नहीं होगी। अगर कोई खेलने आ रहा हो या स्ट्रेंज एक्टिविटी देखे तो ऊपर नीचे वो कर्व कर सकते हैं थोड़ी, लेकिन रिंग शेप में नहीं होगी और उनके पैरों के बीच में नहीं होगी। नेक्स्ट तरीका है जिससे आप अपनी purity check कर सकते हो golden retriever की, वो है उसके ऊपर देख के, जैसे कि उसके बॉडी के ऊपर कोई ब्लैक या फिर वाइट स्पॉट्स तो नहीं है। अगर ऐसा है तो वो फेक हो सकता है। आपको शेड्स देखने को ज़रूर मिलेंगे उसके चेस्ट पे और फेस पे, लेकिन स्पॉट्स देखने को नहीं मिलेंगे। तो इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखें कि उसके बॉडी पे कोई ब्लैक कलर के या वाइट कलर के स्पॉट्स तो नहीं है। ये एक और इजी वे है जिससे आप अपने golden retriever को पहचान सकते हैं कि प्योर है या नहीं है। आप उनकी आइज़ भी देख सकते हो जो कि मीडियम या फिर लार्ज हो सकते हैं, डार्क ब्राउन कलर में मिलते हैं विथ ब्लैक रिम्स। अगर आप एक न्यू golden retriever लेने जा रहे हो तो सबसे पहले हो सके तो उनके मदर फादर को ज़रूर से चेक कर लीजिए, क्योंकि 90% जो होता है बेबी या फिर जो पप्पीज़ होंगे वो उनके मदर फादर पे ही जाते हैं। अगर उन्हें कुछ प्रॉब्लम हो या फिर डिजीज़ हो तो पप्पी में देखने को मिल सकती है। अगर वो हेल्दी हो, काफ़ी अच्छे हो तो पप्पीज़ भी हेल्दी होते हैं। तो ज़रूर से हो सके तो उनके मदर फादर की वीडियो देख लीजिए या फिर मिल लीजिए, ये काफ़ी अच्छा रहेगा। साथ साथ न्यू पप्पी लेने जा रहे हो, किसी पहचान वाले से ले रहे हो या किसी और ने लिया हो, उससे पूछ के लीजिए। इससे आपको ज़्यादातर pure breed मिलेगी क्योंकि उनको pure breed मिली है। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। कुछ methods बताए मैंने न्यू, जिससे आप आसानी से golden retriever की purity check कर सकते हैं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलता हूँ मैं आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thank you for watching.